बीजेपी और कांग्रेस ने अधिकांश सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है। दोनों दलों के दिग्गज नेता भी चुनावी मोर्चे पर उतर गए हैं। देहरादून की पछवादून की विकास नगर विधानसभा सीट इस वक्त हॉट सीट बनी हुई है। यहां पर बीजेपी के सिटिंग विधायक मुन्ना सिंह चौहान का मुकाबला पूर्व कैबिनेट मंत्री नव प्रभात से है। बीजेपी विधायक मुन्ना सिंह चौहान का कहना है कि जितना काम इस सीट पर कांग्रेस शासन में नहीं हुआ, उतना अकेले इन पांच सालों में हुआ है।
टिकटों के ऐलान के साथ ही अब मुकाबला और रोचक होता जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ बीजेपी के मौजूदा विधायक और विकासनगर विधानसभा सीट से प्रत्याशी मुन्ना सिंह चौहान जी मौजूद हैं, उनसे बातचीत करते हैं। चौहान साहब, कांग्रेस ने भी अपने प्रत्याशी का ऐलान कर दिया है, अब मुकाबला जो है वो और रोचक होने जा रहा है। किस तरीके से आप देखते हैं, क्योंकि इस सीट का आपने पहले भी प्रतिनिधित्व किया है और फिर से दावेदार है?
नहीं, विकासनगर विधानसभा में तो भारतीय जनता पार्टी बहुत बहुत कंफर्टेबल पोजीशन में और बहुत कंफर्टेबल मार्जिन से, आ, भारी भरकम मार्जिन से हम इस चुनाव को जीतेंगे। पूरे प्रदेश में भी भारतीय जनता पार्टी प्रचंड बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है। जहां तक विकासनगर विधानसभा का सवाल है, विकासनगर विधानसभा में तो मैंने सभी विपक्ष के मित्रों को चुनौती देकर के कहा, उनके संपूर्ण शासनकाल में Uttarakhand बनने के बाद विकासनगर विधानसभा में जो काम हुए उससे दुगुनी धनराशि के काम मेरे द्वारा, उस संपूर्ण कार्यकाल से दुगुने धनराशि के काम मेरे द्वारा इस अवधि में विकासनगर विधानसभा में कराए गए।
सर, बीजेपी जो थीम लेकर चल रही है, मोदी संग Uttarakhand, ये थीम है बीजेपी की। क्या लगता है कि इस बार भी काफी दारोमदार कहीं ना कहीं पीएम मोदी के मैजिक पर है?
नहीं, देखिए ना, मोदी जी विजनरी हैं, वो भविष्य दृष्टा है, वो बहुत दूर की सोचते हैं और उसी से क्यों लेकर के मैंने भी कहा कि 2025 में मैं विकासनगर विधानसभा को Uttarakhand की सर्वश्रेष्ठ विधानसभा, रोल मॉडल विधानसभा बनाने का काम पूरा करूंगा, जिसकी कि भारी, जिसकी बड़े पैमाने पर शुरुआत मैं ऑलरेडी कर चुका हूं।